श्री शिवाय नमस्तुभ्यं। हर हर महादेव। आज की कथा में गुरुजी ने एक बहुत ही विशेष और सुंदर जानकारी दी है। गुरुजी ने बताया कि सबसे शक्तिशाली शिवलिंग कौन सा होता है। जो हमारे घर में शिवलिंग रखा रहता है या जो हमारे घर में शिवलिंग होता है, उससे ज़्यादा शक्तिशाली शिवलिंग मंदिर का शिवलिंग होता है, जो कि मंदिर में स्थापित होता है। मंदिर से भी ज़्यादा शक्तिशाली शिवलिंग जिसकी पूजन अर्चना आपको करनी चाहिए, वो किसी सरोवर, किसी कुंड के पास जो शिवलिंग स्थापित होता है वह होता है। किसी सरोवर, कुंड या नदी के पास जो शिवलिंग होता है, उससे भी ज़्यादा शक्तिशाली शिवलिंग वह होता है जो किसी जंगल में, एकांत में रखा हो। ऐसा शिवलिंग जिस पे कोई प्रतिदिन पूजा नहीं करता हो, कोई प्रतिदिन जल नहीं चढ़ाता हो, जो शिवलिंग बिल्कुल एकांत में रखा हो, जिसके पास कोई कभी ना जाता हो, वह शिवलिंग सबसे शक्तिशाली शिवलिंग होता है। यदि आप कभी किसी जंगल में जाए या किसी ऐसे स्थान पर जाए जहां आपको ऐसा शिवलिंग प्राप्त हो जिसकी कोई पूजा ना करता हो, जिस पर कोई जल अभिषेक ना करता हो या जिसकी कोई पूजन अर्चना ना करता हो, तो उस शिवलिंग पर एक लोटा जल अवश्य समर्पित करें और वहाँ यदि कोई कचरा हो या कुछ भी हो तो आप वहाँ पर सफाई अवश्य करें। उस शिवलिंग का फल आपको लाखों गुना में प्राप्त होगा, हजार या सौ गुना में नहीं, लाखों गुना में प्राप्त होगा। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। हर हर महादेव।